वारा पॉल करने के लिए इंस्ट्रक्शन फॉलो करें मेरे वाटसप और टेलिग्राम ग्रूप में जॉइन कीजिए डिस्क्रिश्टों में वीडियो लिंग आपको ग्रूप लिंग मिल जाएगा चैनल को सब्सक्राइब करें और स्पॉंसर्शिप के लिए इंस्ट्रक्शन फॉलो करें दोस्तों अब इसे एक आनन चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वाध़ करता हूं दोस्तों दोस्तों आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे आप लोग जीवर में बहुत ज़्यादा सफलता प्राप्त करें यही भगवान से मैं प्रातना करता हूँ दोस्तों सेकरो कॉमेंट्स आ रहे हैं मुझे स्पीट पोस्ट से रिलेटेड लोग जानना चाते हैं कि स्पीट क्या होता है और इसको कैसे किया जाता है तो आज का वीडियो इसी टॉपिक प्र है आपका भी कोई कुश्चन हो डाउट हो तो जो है आप बिलीपिल पूछ सकते हैं और मैं आपके कॉमेंट्स के उपर आपके कॉश्चन के ऊपर भी वीडियो मैं जरूर तो आज का topic.. is speed post मैं आपको यहां से दुँमा, speed post क्या होता है तो यह पोरा जनकाडी आपको दुमा speed post के पारे में आपको своje knowledge नहीं है तो पूरा video देख लीचिए आज के बाद कोए coping about that स्बीजन के शीस को रहाई.. यह द्यानी वाचकर लीचे बहुत important वीडियो आपके लिए दोस्तों आज में आपको बता दना जाता हूं कि इंडियन पोस्ट ओफिस पहले जाता हूं कि पहले क्या होता था कि कुछ लोग एक ओफिस छोटा मोटा रहता था कुछ लोग काम करते थे और अच्छा के रहने ढूंश के अच्छे ने रूप मने जो है इंडियन पोस्ट ओपिस आचुका है वारे गुवर्मेंट ने बहुत अच्छे कदम उठाहे है इंडियन कोश्ट ओफिस को अंच वहाँ सिंध बहुत अच्छे और देख पर भाएग को सुधारने के लिए अच्छा करने के लिए इसको पूरी तरह से डिश्टल कर दिया है और इसका स्पीड बहुत यादा तेज हो चुका है तो अब इसमें किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आज के समय में सबसे पहले हम लोग दोस्तों ये जान लेते हैं कि इस पीड पोश्ट होता क्या है जैसे कि इसके नाम से मालूम पड़ता है दोस्तों कि यह पोश्टल सर्विस की सबसे तेज सेवा है जिससे कोई भी व्यक्ति भारत के किसी कोने से किसी भी कोने तक अपना सामान बड़ी जल दोस्तो आपके जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि स्पीच पोस्ट की शुरुवात भारत में सबसे पहले सन 1986 में हुई पिछे 30 सालों से इंडियन पोस्टल सर्विस ने अपने सर्विस में काफी सुधार लाया है इस स्पीच पोस्ट ने एक नई यूग का प्रारम किया है जब 25 रुपे दर से पुड़े भारत में कस्मीर से कन्या कुमारी तक के लिए एक भारत एक दर योजना सुरू की गई है दोस्तो इतने सस्ते मूल का हम भारतियों में पूरा सहीयो किया है क्योंकि यह सबके पक्ष में देने योग मूल था इस स्पीट पोष्ट भारत के बारासो से अधिक सहरों को जोड़ती है जिनमें 290 स्पीट पोष्ट केंदर राष्ट्रिय नेट वर्क और करीफ 1000 स्पीट पोष्ट केंदर राजय नेट वर्क में अवलेवल है अब दोस्तों हम लोग थोड़ा जान लेते हैं कि speed post जो है कैसे किया जाता है मुझे पता है कि आप लोगों को speed post भेजना आता है लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिन्हें कि speed post में समान भेजना आता नहीं है उसी कारण मैं सोच रहा हूँ कि सबसे पहले मैं आपको पता दो कि speed post कैसे किया जाता है जो भी समान आपको speed post करना है उसके लिए सबसे पहले आप इस टेंडर इंवेलफ ले लीजिए जो भी लिफाफा पगेड़ा आता है उसको आप जो भी उनका नियम है जो post office का नियम है उसके according उसको ले लीजिए कोई भारी समान हो या कुछ भी हो जो भी उनका policy है उसको अच्छे से पैक कर लीजिए अगर नर्मल चीज़ है उसको लिफाफा में आप डाल के भेज सकते हो ठीक है लिफाफा में डालने के बाद जो है उसमें आपको पूरी तरह से उसका address जो है लिखना होगा मैं आपको advise दूँगा कि जो लिफाफा भार आपको लेटर अगरा देना है तो लिफाफा में जो है आप जिस तरह का लिफाफा माल लीजिए यह है तो यहां पर आपको जो है फ्रॉम एड्रेस का मतलब यह होता है जहां से इसको भेजना है ठीक है तो यहां पर फ्रॉम एड्रेस का मतलब यह होता है जहां से इसको भे अगर पोस्ट आपका नहीं पहुच पाए तो आपके घर पर असानी से उसको पहुचाया जा सके पूरा इसको बनाने के बाद जो है आप अपने नजदी की किसी भी पोस्ट आफिस में आपको आप चले जाएए वहाँ पर आप काउंटर पर जाएए जहां पर स्पीड पोस्ट जमा हो रहा है वहाँ पर यह लिफाफा दे दिजिए वहाँ पर जो है इसका वेड किया जाता ह अब किया है उसको सेफटी के साथ रही है अगर किसी तरह कोई बाद میں अगर प्रोब्लम होता है तो उसिस का जो स्पीड पोस्ट है आपको जो समान है वह कहां पर है किस उसका इस्टेटर है यह एffOR के सी हैं अपिस तरह से आप इस पीड पोस्ट कर लेते हो एझा है अब इ चार्ट में मैं आपने बताया है कि कितनी दूरी तक आपको क्या rate रहता है जैसे कि आप 50 g का हो और आपका ये अस्थानियों हो तो 12 रünde, अगर 50 g से 200 g हो अस्थानिये 20 रूपिया, 201-200g रोपिया, थीक है उसी तरह से अगर आप अच्छे से देख लिएगे जानल अब दोस्तों यह पों स्याहँ गया चैंदर डाक घर करे दोछद मिलता है यह tracking number होता है, इस tracking number के माधिम से आप कभी भी अपने जो है post को track कर सकते हो, इसके लिए जो है Indian Post Office का जो website होता है official website, उस पर जाओगे तो आपको tracking करने के लिए जगह होता है, उसको click करना है और अपना यह जो number आप डालेगा, ठीक है, यह number आप डाल के आप जो है कहां पढ़ा है, उसका status का है, वो सारा जनकाड़ी आपको मिल जाएगा तो यह रसीद आपके पास रहना चाहिए, और यह tracking number इसको tracking number कहा जाता है या फिर इसको consignment number कहा जाता है, इसको इस number के माधिम से ही आप अपना कभी भी speed post को track कर सकते हो दोस्तों यहां पर मैंने speed post के बाड़े में फूरी जनकाड़ी आपको दी, आपको यह video कैसा लगा है, comment करके जरूर बताईएगा आपका भी क्यों question हो, doubt हो तो आप comment कर सकते हैं, उसके उपर भी में video जरूर बनाऊंगा और आपको हमेशा knowledge देता रहूंगा अगर आप पहली बार channel पराए हैं, तो आप channel को subscribe कर लिजे, मैं आपको बता दूँ कि इस तरह के knowledge वाले वीडियो में हमेशा डालते रहता हूं, इससे आपको बहुत ज़्यादा benefit होगा आप मेरे WhatsApp और Telegram ग्रूप में जॉइन कर सकते हो, ग्रूप का link वीडियो के description में है, तो आप उसको जुरूर फॉलो कीजिए दोस्तों और मुझे support कीजिए आप, कभी भी मुझे मुझे बात कर सकते हैं, call me for application के दुवारा, call करने के लिए instruction follow करें, मेरे WhatsApp और Telegram ग्रूप में कमिंट में डाल दीजिए, मेरे latest वीडियो के notification के लिए चैनल को subscribe कर लिजिए, बहुत बहुत रहने हैं